sooji ka halwa अगर आप भी पुराने तरीके से बनाते हैं तो छोड़िए पुराना तरीका, चलिए बनाते हैं नए तरीके से, बहुत ही स्वादिष्ट, एकदम लाजवाब। माता रानी को आप भी इसी हलवे से भोग चढ़ाइएगा, उनको भी पसंद आएगा और आपको भी। बहुत ही खास तरीके से बनने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 1 cup sooji लिया है। sooji आप कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे मोटा रवा लें या फिर जो छोटा कड़ होता है उसको ले लें। यहाँ पे मैंने आधी कटोरी घी लिया है। अब हम कढ़ाई में डाल देंगे 2 से 3 चम्मच देसी घी, प्योर घी है घर का। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने घी को डाल दिया है। जब घी मेल्ट हो जाएगा इसके बाद इसमें हम sooji को ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पे हमें sooji को फ्राई करना है, ना ही मीडियम फ्लेम पे और ना ही हाई फ्लेम पे, नहीं तो sooji हमारी जल जाएगी। और अब इसके बाद इसे हमें 15 मिनट तक भुनना है। 10 मिनट तो 10 से 15 मिनट तो फ्रेंड्स लग ही जाते हैं इसको भुनने में, तभी हमारा हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और बहुत ही रसीला बनेगा। फ्रेंड्स आपको विश्वास नहीं होगा, वीडियो पूरा देखिएगा, आपको इसमें बहुत कुछ खास मिलेगा देखने को। तो चलिए नई ट्रिक आजमाते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है एक बर्तन, इस बर्तन में डालेंगे उसी कटोरी से 1 कटोरी भर के चीनी और उसी कटोरी से हमें 3 कटोरी भर कर पानी ऐड करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स 3 कटोरी हो गई ना। अब हम इसे ले चलते हैं गैस की तरफ और गैस पे चढ़ा देते हैं। इसे सीढ़ा नहीं बनाना है, बस हमारी चीनी मेल्ट हो जाए इतना ही हमें इसे करना है। यहाँ पे हम डालेंगे 8 से 10 केसर के धागे, इससे बहुत ही बढ़िया सा कलर आएगा। यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स तब तक हमारी sooji जो है वो भुन चुकी है। और फ्रेंड्स इसे चलाते रहना, छोड़ना नहीं, वरना नीचे से जल जाएगी sooji. तो sooji हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देते हैं कुछ चीज़ें जो बहुत ही ख़ास हैं। तो फ्रेंड्स दूसरी ट्रिक है 2 चम्मच भर के काजू और बादाम के पाउडर। पाउडर डालेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा। वैसे आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, पर मेरे ख्याल से पाउडर ज़्यादा बेस्ट है। अब यहाँ पे हमारा सीड़ा भी पक चुका है, सारी चीनी मेल्ट हो गई, बहुत ही प्यारा सा कलर भी आ गया है। sooji भी हमारी भून चुकी है। तो अब इस सीड़ा को हम sooji के अंदर ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कहीं ना कहीं आपको भी लग रहा होगा कि मैंने sooji में बहुत पानी डाला है, पर पानी ज़्यादा नहीं है, अभी आपको आगे पता चलेगा। अब इसमें हम डालेंगे ढेर सारी kishmish, ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिएगा। और 2 चम्मच भर के देसी घी और ऐड करेंगे तो हमारे हलवे में ऊपर ऊपर घी दिखेगा, बहुत ही प्यारा सा। अब इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर डालते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और फ्रेंड्स एक बार बाहर जाके देखिए, इसकी खुशबू ना दूर दूर तक फैली होगी, <laughs> सभी खींचे चले आएंगे। तो ये देखिए हमारा हलवा रेडी हो गया है। इसे हमें 2 मिनट के लिए ढक देना है ताकि ये और रसीला और सॉफ्ट हो जाए।
दो मिनट के बाद ये देखिए हमारे हलवे को बहुत ही लाजवाब बन के रेडी है। तो चलिए इसे चला के देखते हैं। तो लग रहा है ना सारी sooji जो है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है, सोख लिया है अच्छे से। अब इसमें थोड़ा सा घी ऊपर से और डाल देते हैं, थोड़ा सा मतलब एक से डेढ़ चम्मच के बीच में हमें घी डालना है, तभी तो हमारा हलवा रसीला बनेगा, एकदम मुंह में घुल जाएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसके बाद इसे सर्व करते हैं। जिस किसी को भी आप ये रसीला हलवा परोसेंगे ना फ्रेंड्स, वो इस हलवे का दीवाना हो जाएगा और आपसे एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार मांग के खाएगा। तो चलिए फटाफट इसे हम निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म इसे आप पहले माता रानी को भोग चढ़ाइए, कंजकों को खिलाइए, उसके बाद आप खाइएगा। तो इसे अब हम थोड़ा सा प्लेट में सेट कर लेते हैं अच्छे से और थोड़ा सा घी और डाल देते हैं। आप परेशान मत होइए फ्रेंड्स, अपने अकॉर्डिंग ही घी डालिएगा। मैंने ज़्यादा घी नहीं डाला है, पर आपको ज़्यादा लग रहा होगा तो आप कम कर दीजिएगा। यहाँ पे मैंने चम्मच से थोड़ी सी ऐसे ही डिज़ाइन बना दी, मुझे अच्छा लगा तो। और हलवा हमारा रेडी है फ्रेंड्स। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हलवे की तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मेरी नई नई रेसिपी आप तक पहुंच सके। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, आपका मन है ऐड करिए चाहे नहीं ऐड करिए। हलवा तो हमारा वैसे ही बहुत ही स्वादिष्ट है, एकदम से आपके मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care.